हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं Raj Mehra आप सभी का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा किस तरह से आप Whatsapp के home screen पे फ़ोटो ऐड कर सकते हैं। दोस्तों आप देख सकते हैं इस तरह से आप भी अपने Whatsapp में home screen में फ़ोटो को ऐड कर सकते हैं। इसके लिए आप इस वीडियो को कंप्लीट वॉच करें। तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में Whatsapp को ओपन कर लेना है। Whatsapp ओपन करने के बाद में आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। अब आपको थ्री डॉट का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है। थ्री डॉट पे जैसे क्लिक करेंगे उसके बाद में आपको यहाँ पे सेटिंग को सिलेक्ट करना है। सेटिंग सेलेक्ट करने के बाद में आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा चैट का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है। चैट के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद में आपके सामने काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। आपको फर्स्ट में देखने को मिलेगा थीम का ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करना है। थीम के ऑप्शन पे जैसे क्लिक करेंगे उसके बाद में सिस्टम डिफ़ॉल्ट पे रहता है, तो आपको इसको डार्क मोड में ऑन कर लेना है। तो आपको सेकंड में देखने को मिलेगा डार्क मोड, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद में ओके पे आपको क्लिक कर देना है। ओके पे जैसे क्लिक करेंगे उसके बाद में आपका जो Whatsapp है वो डार्क मोड में इनेबल हो जाएगा। उसके बाद में आप आपको यहाँ से बैक कर देना है। बैक करने के बाद में आपको अपने फ़ोन में प्ले स्टोर को ओपन करना है। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद में आपको सर्च बार पे क्लिक करना है। जैसे आप सर्च बार पे क्लिक करेंगे उसके बाद में आपको यहाँ पे सर्च करना है डिज़ाइनर टूल प्रो, आपको ये सर्च करना है। उसके बाद में आपको इस ऐप को अपने फ़ोन में इंस्टॉल करना है। अगर दोस्तों आपको बता दूं कि जब भी आप बैकग्राउंड में फ़ोटो लगाते हैं तो सभी ऐप में लग जाती है, उसका भी आपको सोल्यूशन बताऊंगा और आपको बताऊंगा किस तरह से आप अलग-अलग चैट पे अलग-अलग फ़ोटो भी लगा सकते हैं। तो दोस्तों आपके फ़ोन में एप्लीकेशन इंस्टॉल होने के बाद में आपको यहाँ से बैक करना है। उसके बाद में एप्लीकेशन को ओपन करना है। एप्लीकेशन ओपन करने के बाद में आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। मॉकअप ओवरले है, इस पर आपको क्लिक करना है। राइट साइड में आपको देखने को मिलता है, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो दोस्तों अब आपको यहाँ पे लैंडस्केप और पोर्ट्रेट मोड का ऑप्शन देखने को मिलता है, तो आपको पोर्ट्रेट मोड पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप पोर्ट्रेट मोड पे क्लिक करते हैं उसके बाद में अब आपको यहाँ पे प्लस का ऑप्शन है पोर्ट्रेट मोड पे, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद में इस ऐप की जो परमिशन है इसे आपको अलाउ पे क्लिक करना है। अलाउ पे क्लिक करने के बाद में अब आपको यहाँ पे अपनी एक फ़ोटो को सेलेक्ट करना है। फ़ोटो सेलेक्ट करने के बाद में ऊपर आपको देखने को मिलेगा मॉकअप ओवरले, इसको आपको ऑन कर देना है। ये आपके फ़ोन में ऑफ रहता है तो इसको आपको ऑन कर देना है। उसके बाद में आपको परमिशन को अलाउ करना है। परमिशन अलाउ करने के बाद में आपको डायरेक्ट यहाँ पे सेटिंग में आ जाएंगे। सेटिंग में आने के बाद में कुछ एप्लीकेशन आपको यहाँ पे नज़र आएगी। आपको यहाँ पे डिज़ाइनिंग टूल प्रो को सेलेक्ट करना है, तो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। उसके बाद में आपको अलाउ डिस्प्ले और अदर ऐप्स का ऑप्शन है, इसको आपको ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद में आपको यहाँ से बैक आ जाना है। बैक आने के बाद में अब आपको यहाँ पे सेटिंग का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है। सेटिंग्स पे जैसे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का जो पेज है वो शो होगा। तो दोस्तों अब आपको सेटिंग पे क्लिक करके इसको आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं। ओपेसिटी को आपको इसको बढ़ा देना है ताकि आपकी फ़ोटो है वो अच्छे से दिखाई दे। तो इसकी आपको यहाँ पे हंड्रेड परसेंट कर देना है। उसके बाद में आप चाहें तो इसको कस्टमाइज़ भी कर सकते हैं।
उसके बाद चलिए अब आपको मैं WhatsApp ओपन करके दिखा देता हूँ। यहाँ से हम WhatsApp ओपन करते हैं और किस तरह से हमारी जो home screen पे फ़ोटो है वो नज़र आती है। तो आप देख सकते हैं इस तरह से आपकी जो फ़ोटो है वो आपके WhatsApp में नज़र आएगी। अगर आप चैट को ओपन करते हैं तो भी आपकी ये फ़ोटो है वो नज़र आने वाली है। उसके बाद बात करते हैं कि अगर आपके यहाँ पे सभी में फ़ोटो लग जाती है बैकग्राउंड में तो आप उसको किस तरह से हटाएंगे। इसके लिए आपको क्या करना है, अब आपको दोबारा से उसी ऐप को ओपन करना है। चलिए मैं आपको ऐप को ओपन करके दिखा देता हूँ। अगर आप चाहते हैं कि ओनली WhatsApp में ये फ़ोटो वो नज़र आए तो इसके लिए आपको इस ऐप को ओपन करना है। उसके बाद में आपको इसकी स्क्रीन की जो परमिशन है इसको आपको सबसे पहले अलाउ करना है। तो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा ऑन स्क्रीन परमिशन का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद में आपको सेलेक्ट ऐप का जो ऑप्शन है यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं कि कौन-कौन से ऐप पे आपकी जो home screen में फ़ोटो है वो नज़र आनी चाहिए। तो आपको इस पर क्लिक करना है, होम स्क्रीन परमिशन पे क्लिक करना है। उसके बाद में कन्फर्म पे आपको क्लिक करना है। कन्फर्म पे जैसे क्लिक करेंगे उसके बाद में अब आपको यहाँ पे आपके फ़ोन की सेटिंग में आएंगे। उसके बाद में आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है। नीचे आने के बाद में आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा जो इस ऐप का नेम है वो देख सकते हैं यहाँ पे डिज़ाइनर टूल्स प्रो, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद में आपको ऊपर देखने को मिलेगा डिज़ाइनर टूल प्रो, इसको आपको ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद नीचे आप देख सकते हैं इसको भी चाहे तो कर सकते हैं, नहीं तो आप इसको छोड़ सकते हैं। अगर आपको इसको ऑन करेंगे तो आपकी home screen पे इसका जो लोगो है वो शो होगा, तो आप इसको बंद कर सकते हैं। उसके बाद में आपको यहाँ से बैक कर देना है। बैक करने के बाद में अब आप किस तरह से ऐप्स को सिलेक्ट करेंगे, इसके लिए अब आपको सेलेक्ट ऐप्स का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है। इस पर आप जैसे क्लिक करेंगे उसके बाद में आपको बता दूं कि ये पेड एप्लीकेशन है। अगर आप इसमें परचेज करना चाहते हैं तो आपको सेवेंटी फाइव रुपीज़ देना होगा। उसके बाद में आप किसी भी एक पर्टिकुलर ऐप को सेलेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप चाहते हैं तो परचेज़ कर सकते हैं और अगर आप नहीं चाहते हैं तो आप यहाँ पे सभी ऐप्स में इस फ़ोटो को देख सकते हैं। उसके बाद में आपको यहाँ से बैक करना है। अगर आप चाहते हैं कि WhatsApp में अलग-अलग चैट पे अलग-अलग फ़ोटो हो तो वो किस तरह से कर सकते हैं। अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं फ़ोटो वो हट चुकी है। अगर आपको फ़ोटो को हटाना है यानी कि आपको ये बैकग्राउंड से हटाना है तो आपको किस तरह से हटाएंगे, इसके लिए आपको ऊपर देखने को मिलेगा मॉकअप ओवरली है, इसको आपको ऑन कर देना है। जब तक ये ऑन रहेगा तो आपकी फ़ोटो वो बैकग्राउंड में दिखती रहेगी। आप देख सकते हैं यहाँ पे WhatsApp में इस तरह से हमारी जो home screen की फ़ोटो है वो दिखाई दे रही है। उसके बाद बात करते हैं कि अगर आप चाहते हैं कि आपका जो ये आप चाहते हैं इसको बंद करना तो किस तरह से बंद करेंगे वो भी आपको बताऊंगा। और अगर आप चाहते हैं कि इसमें अलग-अलग चैट में अलग-अलग फ़ोटो हो तो वो भी आपको बताऊंगा। सबसे पहले हम इसको हटा लेते हैं। हटाने के लिए आपको दोबारा से डिज़ाइनर प्रो ऐप को ओपन करना है। उसके बाद में ऊपर आपको देखने को मिलेगा मॉकअप ओवरली का ऑप्शन है, ये आपके फ़ोन में ऑन रहेगा तो इसको आपको ऑफ़ कर देना है। जैसे आप ऑफ़ कर देंगे तो आपकी जो home screen की फ़ोटो है, home screen की फ़ोटो है वो गायब हो जाएगी, हट जाएगी। उसके बाद में आपको यहाँ से बैक करना है। बैक करने के बाद में चलिए अब आपको बता देता हूँ किस तरह से आप WhatsApp में अलग-अलग चैट पे अलग-अलग फ़ोटो है वो लगा सकते हैं।
इसके लिए आपको अपने फ़ोन में अब दोबारा से WhatsApp को ओपन करना है। WhatsApp ओपन करने के बाद में अब आपको यहाँ पे जिस किसी की चैट पे अलग-अलग फ़ोटो लगाना चाहते हैं उसको आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। चलिए यहाँ से हम एक चैट को सिलेक्ट करते हैं। चैट को ओपन करना है। चैट ओपन करने के बाद में अब आपको ऊपर थ्री डॉट है इस पर क्लिक करना है। थ्री डॉट के ऑप्शन पे जैसे क्लिक करेंगे उसके बाद में आपके सामने काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। आपको यहाँ पे wallpaper का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप wallpaper के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे उसके बाद में आपको चेंज का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है। चेंज पे जैसे क्लिक करेंगे उसके बाद में my photo का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करके आपकी जितनी भी गैलरी में फ़ोटो है वो शो हो जाएगी। अब आपको जो भी फेवरेट फ़ोटो है यानी कि आपकी जो अच्छी फ़ोटो है उसको आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद में आपको सेट wallpaper का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा for all chats in dark theme. अगर आप इस पर क्लिक करते हैं सभी चैट पे ये फ़ोटो नज़र आएगी। अगर आप फर्स्ट पे सिलेक्ट करके रखते हैं तो आपको जो पर्टिकुलर चैट है उस पर ये फ़ोटो नज़र आएगी। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे इसमें ये फ़ोटो हमारी नज़र आ रही है। अगर हम दूसरी चैट ओपन करते हैं तो वहाँ पे हमें कोई भी फ़ोटो है वो देखने को नहीं मिलती है। अगर यहाँ पे आपको फ़ोटो ऐड करना है, अलग फ़ोटो लगाना है तो आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है। उसके बाद में wallpaper का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है, चेंज पे क्लिक करना है और आपको my photo को सेलेक्ट करना है। उसके बाद में आप अलग फ़ोटो इसमें ऐड कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं हमने यहाँ पे अलग फ़ोटो सेलेक्ट की है और फर्स्ट पे क्लिक करके ओके पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद में आपकी अलग-अलग फ़ोटो अलग-अलग चैट में नज़र आने वाली है। तो दोस्तों इस तरह से आप अपनी चैट के बैकग्राउंड में भी फ़ोटो ऐड कर सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना और चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। आज की वीडियो में बस नहीं, मिलते नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।